सो हेलो एवरीवन, मैं shivam dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji. शाम के पाँच बज चुके हैं और आपके सर आपके सामने लाइव आ चुके हैं। एक बार मुझे बताइएगा जल्दी से, क्या आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है और क्या सारे के सारे आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं या नहीं, तो जल्दी से एक बार मुझे बता दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों। तो आज के सेशन में होगा क्या, आपने पहले ही स्क्रीन पे देख लिया है कि आज के इस सेशन में सर क्या करने वाले हैं। अम्ल, क्षार और लवण, जो आपका ये चैप्टर है ना, इसका हम लोग यहाँ पे One Shot करने वाले हैं। देखिए ये One Shot Series है, मैंने अभी चैप्टर नंबर वन का One Shot कर लिया है, चैप्टर नंबर फाइव का कर लिया है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का One Shot कर लिया है, जैव प्रक्रम का One Shot कर चुका हूं। तो मतलब इस तरीके से लेके मैं आप लोगों के पेपर के पहले पहले सारे चैप्टर के One Shot भी दे दूंगा और साथ ही साथ डे टू डे हम क्वेश्चन आंसर भी करते रहते हैं ताकि सारे के सारे लोग जो है पूरा फॉलो करते हुए चलें। जल्दी से बताना सब कुछ क्लियर है ना, अच्छे से आवाज वगैरह आ रही है सबको? जल्दी से बता देना एक बार बच्चों। ओके, क्या एवरीथिंग इज परफेक्ट? चलिए okay, thank you, thank you so much जिन्होंने लिखा है एवरीथिंग इज परफेक्ट। ओके चलिए भाई शुरू करते हैं हम लोग आज की इस सेशन को, राइट। तो शुरू करते हैं बच्चों। क्या करेंगे भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ हम लोग पूरे चैप्टर को पढ़ेंगे। और मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि पूरे चैप्टर में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि भाई अम्ल क्या होता है, उसके बाद डिस्कस करेंगे कि क्षार क्या होता है, फिर हम लोग डिस्कस करेंगे कि सूचक क्या होता है, पीएच मान क्या होता है, फिर पीएच मान के ऊपर numerical करेंगे, उसके बाद हम लोग लवण के बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि कास्टिक सोडा क्या है, विरंजक चूर्ण क्या है, धावन सोडा क्या है, खाने वाला सोडा क्या है, इसमें से इंपॉर्टेंट कौन से पॉइंट होंगे, सब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चले भाई शुरू करें आज के सेशन को। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं अम्ल और क्षार और उसके बाद लवण की। ध्यान से हमारी बात को सुनिएगा। सबसे पहली चीज कि आज हम लोग यहाँ पे लिखकर हम आपको बताने वाले हैं सारी चीजें। तो पहले हम बात करते हैं अम्ल, उसके बाद है क्षार और उसके बाद फिर क्या हो गया बच्चों, लवण। ध्यान से मेरी बात को ध्यान से सुनने की समझने की कोशिश कीजिए बच्चों। अम्ल क्या होते हैं, है ना, पहली चीज जो स्वाद में कैसे होते हैं बच्चों, खट्टे होते हैं। अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं, और क्षारक वे पदार्थ होते हैं या क्षार वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में कैसे होते हैं, कड़वे होते हैं। ठीक है, तो ये खट्टे होते हैं और कड़वे होते हैं। दूसरी चीज, अम्ल जो होते हैं ना बच्चों, वो जब जल से अभिक्रिया करते हैं तो जल से अभिक्रिया करने के बाद, या ध्यान दीजिए कि जो जलीय विलयन होता है उस जलीय विलयन में हमारे जो अम्ल होते हैं वो क्या करते हैं, हमको हाइड्रोजन आयन देते हैं।
इसको बोलते हैं हम लोग हाइड्रोजन आयन। तो यहां मैं लिख देता हूं बच्चों कि इसे हम लोग क्या बोल देते हैं, हाइड्रोजन और आयन। तो जल में ये हमें हाइड्रोजन आयन देते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा क्योंकि एग्जाम में आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो हमारे क्षार होते हैं ये क्या देते हैं हमें, ये हमें जल में ना या जलीय विलयन में हमें क्या देते हैं, हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं। तो ये हमें क्या देते हैं, जलीय विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। ये हमें क्या देंगे जल में, ये जलीय विलयन में हमें हाइड्रोक्साइड आयन देंगे। एग्जाम में इतना ही लिखना सफिशिएंट है कि जो बच्चों हमारे अम्ल होते हैं वो क्या होते हैं, स्वाद में खट्टे होते हैं और ये हाइड्रोजन आयन देते हैं जब ये जलीय विलयन में होते हैं। और क्षार क्या होते हैं, ये स्वाद में कड़वे होते हैं और इसके बाद ये हमें जलीय विलयन में क्या देते हैं, ये हमें जलीय विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं। अब एग्जाम में और अगली चीज क्या है कि भाई अगर हम आगे बात करें, देखिए ये यही आएगा एग्जाम में, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, यही आएगा एग्जाम में और इतना ही करके आना जितना मैं आपको बता रहा हूं, बस आप इसको अपने शब्दों में लिख के आएंगे बस। अब मैं अगर बात करूं कुछ उदाहरण, जैसे अगर मैं कुछ उदाहरण की बात करूं तो आप देखोगे कि HCl जिसका नाम होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, फिर उसके बाद हमारा दूसरा है H2SO4 जिसे हम कहते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है। फिर अब तीसरे की बात करें जैसे कि CH3 और COOH, ये हो गया हमारा। लेकिन एग्जाम में आएगा कि भाई दिखाइए कि कैसे हमें हाइड्रोजन आयन दे रहे हैं, अभिक्रिया करके दिखाइए। तो जैसे बच्चों HCl है ना, तो हमने क्या लिखा H, क्या लिखा बच्चों, हमने लिख दिया H, ध्यान से सुनना बच्चों। और उसके बाद ये हमारा क्या है H और Cl, आप देखोगे तो ये हमें क्या देगा, हाइड्रोजन आयन देगा और उसके बाद ये हमें फिर क्लोरीन आयन भी देगा। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि HCl में कितने हाइड्रोजन आयन होते हैं, तो HCl में कितने हाइड्रोजन आयन होते हैं, आपको कितने हाइड्रोजन आयन दिखाई दे रहे हैं, एक हाइड्रोजन आयन दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर हम H2SO4 की बात करें तो ये क्या देगा मुझे, H2SO4 है ना, तो ये कैसे रिएक्शन होगी, ध्यान से देखो बच्चों, ये क्या होगा, ये हमें हाइड्रोजन आयन देगा, है ना, और कितने हाइड्रोजन आयन देगा, ये दो हाइड्रोजन आयन देगा, क्योंकि देखिए ना दो हाइड्रोजन आयन देगा। इस तरीके से हमें दो हाइड्रोजन आयन देने वाला है। बोलो इतनी बात समझ में आ गई। इसी तरीके से हमारा एग्जाम में आता है कि भाई हमारे पास जो सिरका है, ठीक है, हमारे पास जो सिरका है या जिसका फॉर्मूला होता है CH3COOH, ये वाला जो आपको दिखाई दे रहा है, इसे हम सिरका या एसिटिक एसिड भी कह सकते हैं। तो जो हमारे पास CH3COOH है ना, अगर मैं इसको लिखूं तो ये ऐसे टूटेगा CH3COOH, और बच्चों ये ना हमें क्या देगा, एक हाइड्रोजन आयन देगा। और बच्चे क्या करते हैं, गिनते हैं, अच्छा एक दो तीन चार, और उसके बाद चार लगा के चले आते हैं, और वही क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। सही आंसर क्या होगा इसका कि हमें कितने हाइड्रोजन आयन देगा ये, ये हमें देगा मात्र एक हाइड्रोजन आयन, और ये जो बन के निकलेगा ये CH3COO minus, इसे हम एसिटेट आयन कहते हैं। तो ये हमारे पास हो जाएगा हमारे पास हाइड्रोजन आयन।
यहां तक क्या बच्चों आपको क्लियर हुआ कि नहीं, जल्दी से एक बार बता देना सारे के सारे बच्चे। मुझे पता है कि आप लोगों को बोर्ड पेपर है और इसीलिए आप लोग जो है संख्या में थोड़ा कम आ रहे हैं, लेकिन बाद में रिकॉर्डेड देख लेंगे, मुझे बहुत अच्छे से ये भी पता है बच्चों। अब क्या होगा कि अगर मैं इसमें देखूं, उदाहरण में देखूं, तो ये हमें क्या देते हैं, हाइड्रोक्साइड आयन। जैसे एग्जाम्पल की बात करें ना अगर हम लोग, सो हमारे पास जैसे के ओ एच है ना, हमारे पास एन ए ओ एच ये हो गया, हमारे पास एन एच फोर ओ एच इस तरीके से हो गया भाई। अब हम देखेंगे अगर ध्यान से तो ये जो हमारे पास के ओ एच है ना, अगर इसको देखें तो ये हमारे पास के ओ एच है, और जब इसको हम लोग घोलेंगे तो ये हमें कौन सा आयन देगा, के प्लस आयन देगा, और बच्चों हमारे पास दूसरा आयन देगा ओ एच माइनस आयन। ऐसे टूटेगा मेरे प्यारे बच्चों। अगर हम एन ए ओ एच की बात करें ना तो हमारे पास एन ए ओ एच, ठीक है, और भी हो सकते हैं, इसलिए मैं आदि लिख देता हूं, ठीक है, जिसमें आपको ओ एच दिखेगा वो हमारा क्या होगा, हाइड्रोक्साइड आयन होगा, it means वो हमारा क्षार होगा। एन ओ एच की बात करें अगर तो, तो मेरे प्यारे बच्चों ये हो जाएगा एन ए प्लस और उसके बाद ओ एच माइनस, ये हमारे पास हाइड्रोक्साइड आयन देगा वो हमारा। फिर अगर मैं इसको देखता हूँ ना कि हमारे पास एन एच फोर ओ एच है, तो हमारे पास एन एच फोर ओ एच है, और अगर इसको देखें तो ये हमें क्या देगा, एन एच फोर आयन, और मेरे प्यारे बच्चों फिर हमें देगा ओ एच माइनस आयन। इसका मतलब यहां पर तक सर ने पूरा खत्म कर दिया कि क्या होता है अम्ल, क्या होता है क्षार, और हमने इस तरीके से अम्ल और क्षार को खत्म कर दिया। एग्जाम में क्वेश्चन आता है जो हर साल पूछा जाता है कि अम्ल और क्षार इन दोनों की आधुनिक परिभाषा क्या होती है। तो जितना मैंने लिखा है सेम ऐसे ही आपको आपके एग्जाम में लिख कर आना है कि भाई अम्ल जो होते हैं वो स्वाद में खट्टे होते हैं और ये हमें हाइड्रोजन आयन देते हैं जब हम इनको जलीय विलयन में घोलते हैं। बात समझ में आ गई है अच्छे तरीके से? स्क्रीनशॉट लेना है कि नहीं? हट जाऊं मैं? चलिए भाई जल्दी से चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे प्यारे बच्चों, स्क्रीनशॉट लीजिए। इसके बाद हम आगे चलते हैं, है ना। अब हम बात करेंगे कि भाई लवण क्या होते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं लवण क्या होते हैं। लेकिन लवण और उदासीनीकरण अभिक्रिया ये दोनों एक ही टॉपिक हो जाएंगे, इसलिए मैंने एक ही में कर लिया है, ठीक है। अब ध्यान से बच्चों, ध्यान से समझना, ठीक है। मान लीजिए पेपर में आया उदासीनीकरण अभिक्रिया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जब कोई, जब कोई अम्ल जो होता है ना, जब कोई अम्ल क्या करता है, जब कोई अम्ल व क्षार, अम्ल व क्षार आपस में क्रिया करते हैं, क्या करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, आपस में क्रिया करते हैं। जब कोई अम्ल व क्षार आपस में क्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं, हमको क्या देते हैं, क्या देते हैं वो हमें क्या देंगे, लवण। जब कोई अम्ल व क्षार आपस में क्रिया करते हैं तो लवण का निर्माण करते हैं, लवण व जल बनाते हैं।
लवण व जल बनाते हैं। ठीक है बच्चों, लवण और जल बनाते हैं, जिसे क्या कहते हैं, जिसे हम लोग उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। इंग्लिश में इसे कहा जाता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो इसे हमने बोल दिया कि उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। ठीक है, उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। आगे मेरे बात समझ में। अब एग्जाम में भाई क्या हम ये लिखकर चले आएंगे और एग्जामिनर हमको पूरे नंबर देगा? सपने में भी मत सोचना मेरे प्यारे बच्चों, क्योंकि जब कोई भी अभिक्रिया आती है तो उसका हमें क्या करना होता है, हमें उसको उदाहरण सहित बताना होता है। तो उदाहरण भी हमको ना एग्जाम में लिख के आना पड़ेगा, उसके बिना काम चलेगा नहीं। तो इसका मतलब हम क्या कर सकते हैं, अगर मुझे उदाहरण लिखना हो तो हम कैसे लिख सकते हैं। देखो जैसे हम लोग यहां लिख सकते हैं कि भाई जब कोई एक अम्ल किसी कोई एक क्षार से अभिक्रिया करता है तो बच्चों बनाता क्या है, वो बनाएगा लवण, और लवण के साथ साथ क्या बनाएगा मेरे प्यारे बच्चों, क्षार बनाएगा, सॉरी जल बनाएगा, लवण बनाएगा और जल बनाएगा। ठीक है, तो क्या बनाएगा, जब कोई भी एक अम्ल किसी क्षार से अभिक्रिया करता है तो हमारा बनता है क्या, लवण, और लवण के साथ साथ क्या बनता है, लवण के साथ साथ जल बनता है। ठीक है, यहां तक किसी बच्चे को अगर कुछ भी समस्या हुई हो तो जल्दी से मुझे बता देना, तो मैं आगे बढ़ जाऊंगा जल्दी से। ठीक है, अब कुछ बच्चे क्या कह रहे हैं कि सर क्षार और क्षारक में अंतर क्या होता है। बेटा ध्यान से सुनना मेरी बात। जैसे एक होता है क्षारक और एक होता है बच्चों क्षार, है ना। ध्यान से मेरी बात को सुनिए। क्षारक को अंग्रेजी में एल्कली और इसे क्षार को बेस कहते हैं। ठीक, इन दोनों में क्या अंतर होता है? जो क्षारक जल में घुल जाते हैं उनको हम क्षार कह देते हैं, जो क्षारक जल में घुल जाते हैं उनको हम लोग क्षार कह देते हैं। तो काफी इंपॉर्टेंट है, अगर मन करे तो नोट कर लेना कि जो क्षारक जल में पूरी तरीके से घुल जाते हैं उनको हम लोग क्षार बोल देते हैं। ठीक है, आगे चले। चलिए अब इसका एक उदाहरण लेते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे मान लीजिए पेपर में आया कि जब कोई भी एक HCl अम्ल, ये हमारा क्या है, एक प्रकार का अम्ल है, इसको हम कौन सा नाम देंगे, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। भाई पेपर में रिएक्शन दो नंबर की पूछी जाएगी, ध्यान से सुन लीजिए। ये कौन सा अम्ल है बच्चों, ये हमारा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है। और बच्चों जब ये वाला जो अम्ल होता है ना, ये अब जब किसी भी एक क्षार से अभिक्रिया करेगा, क्षार कौन ले लीजिए, मान लीजिए Na और OH, है ना, ऐसे ले लिया आपने। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, एक क्षार है जिसका नाम क्या होगा, सोडियम, सोडियम और बच्चों क्या बोलेंगे हम इसको, हाइड्रोक्साइड। हम लोग क्या बोलेंगे, सोडियम और हाइड्रोक्साइड। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि भाई कैसे बनेगा, कैसे बनेगा लवण। देखो बच्चों, जो अम्ल होता है ना वो दो इस तरीके से टूटेगा, है ना, इस तरीके से टूटेगा। और जो हमारे पास NaOH होगा ना वो इस तरीके से टूट जाएगा, ठीक है। तो अब होगा क्या कि ये दोनों तो मिलके बना लेंगे पानी, अब बचेगा ये और ये, ये दोनों आपस में क्या कर लेंगे, अभिक्रिया कर लेंगे, और इससे क्या बन के आ जाएगा NaCl, और प्लस में क्या बनकर आ जाएगा बच्चों H2O। इसका नाम क्या हो जाएगा, सोडियम क्लोराइड। क्या नाम लिख देंगे हम लोग इसको, सोडियम क्लोराइड। इतनी बात तो मेरे प्यारे बच्चों बिल्कुल अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गई होगी, कुछ भी डाउट नहीं छोड़ा सर ने, और सर ने पूरा का पूरा जो है ना वो आपको बता दिया, ठीक है। जल्दी से बताना यहां तक आपको क्लियर हुआ कि नहीं। और इसका नाम तो बच्चा बच्चा जानता है कि भाई इसको हम जल कहते हैं, ठीक है बच्चों, समझ में आ गई कि नहीं क्लियर इतनी बात? चलिए बहुत बढ़िया। इस तरीके से ही हमको क्या करनी है, उदासीनीकरण अभिक्रिया की परिभाषा को लिखकर आना है बोर्ड एग्जाम में। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिसको भी लेना है, फिर मैं आगे कंटिन्यू करूंगा। चलिए अब हम बात करेंगे कि पीएच पैमाना क्या होता है। पीएच पैमाना ध्यान से सुनिएगा, पीएच पैमाना क्या होता है। वह पैमाना जो किसी भी एक विलयन के अम्लीयता व क्षारीयता को बताता है। वह पैमाना जो किसी एक विलयन के क्या बताता है कि अम्लीयता व क्षारीयता को बताता है, उसको हम लोग क्या बोलते थे, आ, क्या बोल देते हैं हम लोग उसको, उसको हम लोग बोल देते हैं कि हाँ वो हमारा एक पीएच पैमाना है। कि वह पैमाना जो क्या करता है, किसी भी एक विलयन के अम्लीयता और क्षारीयता को बताता है, उसे हम पीएच पैमाना कहते हैं। इस पीएच पैमाना में क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, इसमें जो है ना नंबर पड़े होते हैं, जीरो से लेकर कितना पड़ा होता है, चौदह तक नंबर पड़े होते हैं। कितना पड़ा होता है, जीरो से लेकर चौदह तक नंबर पड़े होते हैं। अब ध्यान से देखना मेरे प्यारे बच्चों, जीरो से चौदह तक नंबर होते हैं तो जीरो होगा, फिर उसके बाद बीच में कहीं सात आएगा और उसके बाद फिर कहीं हमारे पास चौदह आएगा। तो अगर जीरो से बीच के बीच में कोई भी नंबर हमको मिल गया, सॉरी जीरो से सात के बीच में अगर कोई भी नंबर हमको मिल गया तो हम बोलेंगे कि वो कैसा विलयन होगा, वो विलयन हमारा अम्लीय होगा। और अगर सात से चौदह के बीच में मिल गया तो वो विलयन कैसा होगा, क्षारीय होगा। लेकिन कुछ बच्चे बड़े दिमाग की होंगे, वो बोलेंगे सर आपने ये तो बोला ना कि जीरो से लेकर जीरो को जीरो से लेकर सात तक होगा तो अम्लीय, सात से लेकर क्षारी, सात से चौदह तक होगा तो क्षारीय होगा। लेकिन सर अगर मान लीजिए कि हमको सात ही दिया हो तो क्या करेंगे, तो हम उसको अम्लीय मानेंगे या फिर क्षारीय मानेंगे? तो भाई ध्यान से सुनो, हम ना उसको अम्लीय मानेंगे और ना उसको हम क्षारीय मानेंगे। उसको हम लोग क्या मानेंगे मेरे प्यारे बच्चों, उसको हम मानेंगे कि विलयन जो है ना हमारा वो कैसा है, उदासीन। बात समझ में आ गई? यानी कि जीरो से सात तक हमारा जो विलयन होगा वो एसिडिक होगा, और ये हमारा जो विलयन होगा वो कैसा होगा, वो बेसिक होगा। और इसके बाद यहां अगर हम बात करें ना तो हमारा विलयन जो होगा वो न्यूट्रल होगा।
ठीक है बच्चों, आगे मेरी बात समझ में, क्या हो जाएगा? विलयन हमारा न्यूट्रल हो जाएगा। यहां तक किसी को दिक्कत नहीं है, बढ़िया, ठीक है, आगे इतनी बात। चलिए आगे चलते हैं हम लोग मेरे प्यारे बच्चों। अब इस तरीके से हमने पीएच पैमाना को देख लिया। अगर पेपर में आ जाता है कि पीएच की परिभाषा लिखिए या क्या है, ये सारी चीजें बताइए, तो मैं आपको इधर ना लिख के सारी चीजें बताने वाला हूं। क्या हेडिंग डालोगे एग्जाम में? पीएच पैमाना। क्या डालोगे आप? पीएच पैमाना। ध्यान से मेरी बात को सुनिए, जिसमें पी होगा और कैपिटल एच होगा, जिसे हम बोलेंगे कि हाँ यही हमारा क्या है, पीएच पैमाना। ध्यान से देखना। अब आपको लिखना है कि जो हमारा पी है ना, वो कहां से आया है? ग्रीक भाषा से, और जिसका अर्थ होता है पोटेंज। अंग्रेजी में ही लिखना पड़ेगा, जिसका अर्थ होता है पोटेंज। और पोटेंज का मतलब होता है बच्चों पावर, यानी शक्ति, है ना। ये क्या है? शक्ति। और H जो है ना कैपिटल बनाओगे आप, जिसका अर्थ होता है बच्चों क्या? हाइड्रोजन आयन। क्या लिखोगे आप इसका मतलब? इसका है हाइड्रोजन आयन, इसका मतलब है हाइड्रोजन आयन। तो पीएच क्या बताता है? पीएच पैमाना क्या बताता है? किसी भी एक विलयन के अम्लीयता और क्षारीयता को बताता है। किसने दिया था इसको? इसको दिया था सोरेनसन ने। ये सारे पॉइंट नोट करना मेरे प्यारे बच्चों। इसे किसने दिया था? इसे दिया था सोरेनसन ने, ठीक है। इसे दिया था किसने? सोरेनसन ने दिया था। इन्होंने ही क्या बनाया था? अपना पीएच पैमाना बनाया था। यहां तक किसी बच्चे को दिक्कत हो बताना एक बार। वेरी गुड मेरे प्यारे बच्चों, विक्की ने बहुत गजब का आंसर दिया है, विक्की ने बहुत गजब का आंसर दिया गया, दिया है यहां पर। लेकिन भाई अभी मैं उसके बारे में बात करूंगा, बिल्कुल टेंशन मत लो। तो ये हो गया सोरेनसन ने दिया था। फिर से मेरी बात को सुनिएगा, आप लिखोगे कि इस पैमाने में, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, रटने की जरूरत नहीं है। इस पैमाने में जीरो से जीरो से चौदह तक क्या होते हैं? संख्या होती है। इस पैमाने में जीरो से चौदह तक क्या है? संख्या है। जीरो से सात तक क्या होगा? जो हमारा विलयन होगा ना, वो कैसा बनेगा? अम्लीय होगा। जीरो से सात तक जो हमारा विलयन होगा ना, वो कैसा बनकर आएगा? वो आपका अम्लीय विलयन बनकर आएगा, है ना। और अगर मैं बात करूं कि सात से सात से चौदह तक की बात करूं ना, तो बच्चों सात से चौदह तक हमारा जो विलयन बनकर आएगा वो बनकर कैसा आएगा? वो हमारा विलयन क्षारीय बनकर आएगा, ठीक है। विलयन कैसा होगा? क्षारीय होगा मेरे प्यारे बच्चों। फुल रिवीजन करा दूंगा मैं आज इस चैप्टर का, अंत तक देखना है क्योंकि भाई बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं। उसके बाद ध्यान से मेरी बात को फिर से सुनना, जीरो से चौदह तक क्या होगा? विलयन हमारा क्षारीय होगा। लेकिन अगर सॉरी सात से चौदह तक विलयन क्षारीय होगा, और अगर सात आ जाता है सात क्या होगा, सात पर, सात पर जो मेरा विलयन होगा ना वो कैसा होगा मेरे प्यारे बच्चों, वो होगा हमारा उदासीन। सात पर कैसा होगा विलयन हमारा, उदासीन हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने ये सारी चीजें देख ली कि पीएच पैमाना में पी शब्द बताता है पोटेंज को, एच बताता है हाइड्रोजन आयन को। ये है सोरेनसन ने दिया था। इस पैमाने में जीरो से चौदह तक संख्या होती है, जीरो से सात तक विलयन अम्लीय होता है, सात से चौदह तक विलयन क्षारीय होता है, सात पर विलयन उदासीन होता है। इतनी बातें झमाझम एग्जाम में लिखकर आना है, बिल्कुल लिख के आना है, ठीक है। अब मान लीजिए कि आपसे कोई पूछ लेता है कि पीएच मान क्या होता है, और फिर आपसे पूछ लिया गया कि पीएच मान क्या होता है, तो क्या बताओगे। जैसे आपसे कोई पूछ लिया कि भाई पीएच मान क्या है, है ना, आपसे पूछ लिया कि पीएच मान क्या है, तो आप सिंपल जो पीछे परिभाषा बताया ना वही लिखोगे। लेकिन अगर पूछ लिया कि पीएच मान का गणितीय रूप क्या है, क्या पूछा गया, पीएच मान का गणितीय रूप क्या है, तो फिर आप क्या करोगे। ध्यान से देखिए, अगर आपसे पूछता है पीएच मान का गणितीय रूप क्या है तो आप क्या करोगे। चलिए भाई, अब ना हम इसका परिभाषा आपको बताते हैं। बच्चों हुआ क्या कि जो हमारे पास पीएच होता है ना, वो क्या होता है, फॉर्मूला होता है हमारे पास कि माइनस लॉग, और उसके बाद बच्चों यहां पे हमारे पास क्या लिखा होता है दस, और यहां पे हमारे पास होता है हाइड्रोजन आयन। इस तरीके से ये बच्चों हमारा क्या होता है, मेन फॉर्मूला होता है। ध्यान से देखिए, ये हमारे पास क्या होता है, मेन फॉर्मूला होता है। ये हमारा क्या है, मेन फॉर्मूला। इसका मतलब पीएच बराबर माइनस और उसके बाद ये दस, उसके बाद यहां पे क्या H plus. आपके मन में आया होगा सर हम इसको याद कैसे रखेंगे, अगर मुझे परिभाषा याद करनी हो तो कैसे याद करेंगे। चलिए अब देखो इसकी परिभाषा लिखने का ऐसे तरीका मैं बता रहा हूं कि किसी विलयन का पीएच मान कैसे लिखोगे, किसी विलयन का पीएच मान, किसी विलयन का, किसी विलयन का पीएच मान क्या होगा, किसी विलयन का पीएच मान, कॉमा लगाओगे और उसके बाद फिर आप इन्वर्टेड कॉमा शुरू कर दोगे और उसके बाद काले पेन से क्या लिखोगे मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान से देखो, किसी विलयन का पीएच मान क्या लिखोगे, हाइड्रोजन आयन सांद्रण। इस ब्रैकेट में जब भी हाइड्रोजन आयन सांद्रण लिखा, इसको हाइड्रोजन आयन बना होगा और ऐसे ब्रैकेट बना होगा तो आप लिखोगे हाइड्रोजन आयन सांद्रण। क्या लिखोगे, हाइड्रोजन आयन सांद्रण। आप लिखोगे कि हाइड्रोजन आयन सांद्रण। भाई देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, ये चैप्टर मैंने आपको बहुत डीप में पढ़ा रखा है, अगर आप ध्यान से देखें तो मैं पूरा रिवीजन करा रहा हूं यहां पे। हाइड्रोजन आयन सांद्रण के क्या ऋणात्मक, क्योंकि बच्चों आगे देखो ना कि आगे माइनस का साइन लगा हुआ है, तो आप बोलोगे के ऋणात्मक, है ना, के ऋणात्मक लघुगणक, लॉग का मतलब होता है लघुगणक, के ऋणात्मक लघुगणक, लघुगणक को, को को क्या बोल देते हैं हम लोग, को किसी विलयन का पीएच मान हाइड्रोजन आयन सांद्रण के ऋणात्मक लघुगणक के, के बराबर होता है, के बराबर होता है, है ना मेरे प्यारे बच्चों, के बराबर होता है। और इस तरीके से आप लगाओगे यहां पे इस तरीके से बंद और इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। ये हो गई आपकी मेन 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 परिभाषा। ठीक है, यहां तक सभी को क्लियर? जल्दी बताना एक बार। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ठीक है, इस तरीके से हम लोगों ने ये निकाल लिया पीएच का गणितीय रूप। लेकिन आपको यहां पर मैं बता दूं कि इसी प्रकार, इसी प्रकार एक और चीज होती है और जिसमें हम लोग क्या करते हैं, इसी प्रकार पीओएच भी होता है। पीओएच बराबर होता है माइनस लॉग, माइनस लॉग यहां पर 10 और इस तरीके यहां से OH माइनस। तो भाई डरना मत, अगर आपसे पेपर में पूछ लिया जाता है कि पीओएच की क्या परिभाषा है तो सिंपल सा है, किसी विलयन का पीओएच हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण के ऋणात्मक लघुगणक के क्या होता है, बराबर होता है। मतलब कुल मिलाकर मेरे प्यारे बच्चों यहां पे क्या करना है, चेंज करना है, और यहां पे क्या करना है, चेंज करना है। बाकी पूरी परिभाषा क्या हो जाएगी, एकदम सेम हो जाएगी। ठीक है, कोई टेंशन नहीं, कोई दिक्कत नहीं बच्चों, समझ में आ रहा है कि नहीं, जल्दी जल्दी बताना एक बार। बहुत बढ़िया सर, मैथ का पेपर भी करवा दीजिए सर, मैथ का पेपर भी करवा दीजिए बेटा, मैथ का पेपर। और कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर बायोलॉजी का जैव प्रक्रम वाला नोट्स दे दीजिए। जिनको बायोलॉजी का जैव प्रक्रम का नोट्स नहीं मिला, हमने जैव प्रक्रम पूरा चैप्टर पढ़ाया है, वहां से जाके नोट्स का स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, चले अब इतनी बात क्लियर हो गई। अभी मैं इसके ऊपर numerical भी कराऊंगा। ये पहला हो गया हमारा। अब यहां पे ना मैं कुछ नोट लिख रहा हूं, ध्यान से देखना मेरे प्यारे बच्चों। एक फॉर्मूला होता है कि पीएच प्लस पीओएच बराबर में कितना होता है, 14। पीएच प्लस पीओएच बराबर में कितना होता है, 14। एक ये फॉर्मूला होता है। उसके बाद एक और फॉर्मूला होता है कि अगर आपको हाइड्रोजन आयन सांद्रण निकालना है और आपको पीएच दे रखा है, जैसा भी मैंने उस दिन मॉडल पेपर में क्वेश्चन कराया था, तो आप ये वाला फॉर्मूला भी इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है कि भाई हाइड्रोजन आयन सांद्रण बराबर 10 की घात माइनस पीएच। ठीक है, तो ये हमारे हो गए पीएच पे, पीएच के मेन फॉर्मूले। चलिए अब मैं इनका ना आपको numerical कराऊंगा, लेकिन उसके पहले मैं numerical कराऊंगा आप लोगों को यहां पे पीएच पर आंकिक प्रश्न शुरू किया जाए। पीएच पे आंकिक प्रश्न, चलिए फार्मूला तो पढ़ ही लिया होगा। पहला क्वेश्चन आपकी नजरों के सामने, क्या लिखा हुआ है? क्वेश्चन है कि एक विलयन का पीएच मान ज्ञात कीजिए यदि विलयन का हाइड्रोजन आयन सांद्रण इतना दिया गया है। तो हम लोग हल करते हैं बच्चों, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्या दिया है हमको? दिया गया है हाइड्रोजन आयन सांद्रण कितना दिया गया है इस क्वेश्चन में? हमें दिया गया है एक गुणे दस की घात माइनस बारह और मोल प्रति लीटर, ये हमको दिया गया है बच्चों, एक गुणे दस की घात माइनस बारह मोल प्रति लीटर। और ये गलत बात है कि आप लोग वीडियो को लाइक तक नहीं कर रहे हैं, गलत बात भाई, ऐसा तो नहीं करो ना। अब क्या करेंगे, अगर मैं यहां पे सूत्र का इस्तेमाल करूं, है ना, कौन से सूत्र का? पीएच सूत्र का। तो पीएच सूत्र कहता है, ध्यान से देखिए, कि पीएच बराबर माइनस, फिर उसके बाद लॉग, और बच्चों यहां पे 10 और यहां पे हमारे पास H plus, और यहां देखें ना तो H plus का मान दिया गया है 10 की घात माइनस बारह, तो यहां लिखेंगे माइनस, फिर उसके बाद लॉग, यहां पे 10 और यहां आ जाएगा 10 की घात माइनस में 12। आ गई इतनी बात समझ में? आ गई इतनी बात समझ में? अब क्या होगा बच्चों, अब मैं आपको बता रहा हूं, ये जो 12 है ना उसको आगे लेकर आओगे तो माइनस, फिर उसके बाद ये 12 आगे आ जाएगा माइनस का, और ये हो जाएगा यहां पे लॉग 10 और इधर बचा 10। अगर आपको एग्जामिनर को बताना है कि हमने यहां पे कौन सा फार्मूला इस्तेमाल किया तो बता भी देना, आप यहां लिख देना कि देखिए सर जी हमने ये वाला फार्मूला इस्तेमाल किया है कि सर ने मेरे बताया था कि अगर पावर मुझे m की पावर n दिया होगा तो n को आगे ले आऊंगा, n log m कर लूंगा और बेस में इधर 10, ये वाला फॉर्मूला हमने इस्तेमाल किया है। अब मैंने सर ने बताया था कि अगर कभी भी ऐसा हो जाए कि यहां का नंबर और यहां का नंबर दोनों एक जैसे हो जाएं तो इसका आंसर एक होता है। देखो एक दो एक जैसा हो गया, इसका आंसर क्या होगा, एक होगा। इस तरीके से यहां से आया बारह गुणे एक और इस तरीके से हमारा आ गया बारह। अब मुझे बताना ये विलयन कैसा होगा, ये विलयन कैसा होगा? मोहित मिश्रा वेरी गुड। क्या होगा ये विलयन? विलयन कैसा होगा? अम्लीय होगा या क्षारीय होगा, कैसा होगा? अतः जो विलयन होगा, अतः जो विलयन होगा वो क्या होगा बच्चों? क्षारीय होगा, क्योंकि पीएच मान सात से ज्यादा है। ये बात भी अगर लिख दोगे तो कितना अच्छा लगेगा ना कि अतः विलयन जो हमारा होगा वो कैसा हो जाएगा, क्षारीय हो जाएगा। ओके डन, यहां तक बताना एक बार जल्दी से।
चलिए बहुत बढ़िया, है ना। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ऐसा ही एक और क्वेश्चन है हमारे सामने, स्क्रीनशॉट तो आप ले ही लिए होंगे। यहां पे हमको दिया है दस की घात माइनस चार मोल प्रति लीटर वाले HCl विलयन का पीएच मान क्या होगा। भाई देखो, इस बार इन्होंने बोला कि HCl विलयन है, तो आपको जब कभी भी ऐसे दिया होगा ना तो आपको ऐसे करना होगा जैसे मैं कर रहा हूं। आपको यहां लिखना पड़ेगा कि देखिए HCl बराबर जो है ना, अगर मैं रिएक्शन कराऊं तो ये मुझे हाइड्रोजन आयन सांद्रण देगा, और उसके बाद ये हमारे पास है दस की हाइड्रोजन आयन सांद्रण, और उसके बाद ये Cl minus one. ठीक है, अब यहां से हम फिर लिखेंगे कि अतः हाइड्रोजन आयन सांद्रण बराबर जो है ना वो कितना दिया है, दस की घात माइनस का चार और मोल प्रति लीटर। जैसे अभी पीछे मैं क्वेश्चन करके आया हूं ना मेरे प्यारे बच्चों, ठीक वैसे ही इस प्रश्न को करना है, ठीक वैसे ही इस प्रश्न को करना है। कैसे करोगे? pH is equal to minus फिर लॉग, इधर में दस, इधर से हमारे पास दस की घात माइनस चार। चार कहाँ आएगा? आगे आएगा, फिर क्या हो जाएगा लॉग, फिर उससे दस, इधर भी दस, और लॉग दस का मान कितना हो जाएगा बच्चों, एक हो जाएगा। आंसर कितना आएगा, चार। ये क्वेश्चन ना चार नंबर के आते हैं। ये क्वेश्चन ना कितने नंबर के आते हैं बच्चों, पूरे पूरे चार नंबर के क्वेश्चन आते हैं। Very good Harsh, Akash, very good. इस तरीके से हमारे पास चार नंबर का क्वेश्चन हमने हल कर लिया और इसका उत्तर भी कितना आ गया है, चार आ गया है। ठीक है, डन। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। एक विलयन का पीओएच मान इतना दिया गया है तो इसका पीएच मान क्या होगा? बहुत आसान क्वेश्चन है। यहां लिख लेंगे कि देखिए पीओएच बराबर जो है ना वो दिया गया है छह, इसलिए पीएच बराबर अगर मुझे निकालना होगा तो हम यहां लिख देंगे कि चौदह माइनस पीओएच, और ये हमको भैया एक नंबर बहुविकल्पी क्वेश्चन आ जाएगा ऐसा, और हमारा हमको बच्चों पूरे नंबर मिल जाएंगे। और इस तरीके से हमारे पास ये इतना आ गया पीएच बराबर। ठीक है, आगे मेरी बात सुनिए। और ये आठ हमारे पास जो दिया गया ना, ये क्या है बच्चों, कैसा विलयन आएगा मेरा, ये ये विलयन हमारा कैसा होगा, क्षारीय होगा। ये विलयन कैसा होगा हमारा, क्षारीय विलयन होगा। मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को कोई दिक्कत हो गई होगी, सब समझ में आ गया होगा मेरे प्यारे बच्चों को, है ना। आठ उत्तर आ जाएगा। ठीक है, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग, फटाफट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक विलयन का पीएच मान ज्ञात कीजिए यदि इस विलयन का हाइड्रोक्साइड आयन जो सांद्रण है वो इतना दिया हो।
चलिए इसका उत्तर बताइए चैट में, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। सबसे पहले हमको पेपर में लिखना पड़ेगा कि देखिए हमको दिया गया है, इस बार क्या दिया गया, हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण। तो हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण के लिए OH माइनस लिखेंगे हम लोग बच्चों, और कितना दिया गया है, एक गुणे दस की घात माइनस ग्यारह, और बच्चों हमें दिया गया है मोल प्रति लीटर। याद रखिएगा इस चीज को कि ये हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण जब भी दिया होगा हमको फार्मूला पीएच का इस्तेमाल नहीं करना है। कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करना है? पीओएच बराबर माइनस लॉग, और यहां पर हम लिखेंगे OH माइनस, ऐसे इस्तेमाल करना, और इधर हम 10 लिखेंगे। इसके बाद यहां पे माइनस, फिर उसके बाद लॉग, नीचे में 10, ये हो जाएगा 10 की घात माइनस का 11, ठीक है। तो ये 11 कहाँ आएगा, आगे आएगा, माइनस माइनस खत्म करेगा, 11 गुणे, फिर मेरे प्यारे बच्चों हो जाएगा लॉग, इधर भी 10 इधर भी 10, 11 गुणे कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। इसका मतलब है यहां से हमारा POH बराबर जो आएगा वो कितना आएगा, 11 आएगा। बोलो समझ में आ रही इतनी बात? POH का मान हमने कितना निकाल लिया, 11 निकाल लिया। अब हमने लिखना पड़ेगा कि चूंकि पीएच मान निकालने को कहा गया था क्वेश्चन में, तो 14 में 11 घटा देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, 14 माइनस POH कर लेंगे और तो कितना आ जाएगा, 14 माइनस 11, आंसर आ जाएगा 3। इस तरीके से हमारे पास क्वेश्चन आंसर हो गया। भाई ऐसे ही क्वेश्चन पेपर में आएंगे भाई, पूरा फुल रिवीजन करा रहे हैं शिवम सर, ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन पेपर में आएंगे। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर अभी तक नहीं लिया तो। अब मैं बात करता हूं कि भाई हमारी, हमारे दैनिक जीवन में पीएच का महत्व क्या है, हमारे दैनिक जीवन में पीएच का महत्व क्या है। तो बच्चों 5 पॉइंट आपको छोटे-छोटे याद करने पड़ेंगे जितने मैं आज यहां पे बताऊंगा। पहला पीएच का जो महत्व होगा वो पहला नंबर होगा, मैं यहां लिख दूंगा आपका नंबर पहला होगा कि भाई मिट्टी की जांच, मिट्टी की जांच। अब भाई पहला महत्व है। अब एक बात बताना, अगर हम चाह जानते हैं कि आलू की खेती के लिए पीएच मान कितना होना चाहिए, हम जानते हैं कि गेहूं की खेती के लिए पीएच मान कितना होना चाहिए, अगर हमको उसमें धान पैदा करना है खेत में तो उस समय प-, खेत में मिट्टी का पीएच मान कितना होना चाहिए, मतलब वो मिट्टी हमारी उपजाऊ है या नहीं है, या हमारी मिट्टी फसल के लायक है या नहीं है, ये सब जानने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पहले पीएच मान निकाल लेते हैं, है ना, उस मिट्टी का पीएच मान। यानी कि हम इसमें लिख सकते हैं पीएच में दैनिक महत्व में लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पर दैनिक जीवन में पीएच का महत्व में कि मिट्टी की जांच करके, मिट्टी की जांच करके पीएच का पता लगा लिया जाता है, जिससे फसल अच्छे से पैदा की जा सके। यह पहला पॉइंट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। देखो मैं फास्ट रिवीजन करा रहा हूं जिसको अच्छे से समझ में आ जाएगा सभी को। दूसरा पॉइंट कि भाई आप खुद ही देख लो, यहां पर सेम पॉइंट है हमारे पास कि ये देखो एक घर पे इस तरीके से, ये कहाँ होते हैं पता है, जब रक्षाबंधन होता है तो कान के ऊपर रखते नहीं है ऐसे टपोरी लगा के ऐसे। कुछ लोग तो ऐसे रखे रहते हैं, सुबह से संध्या तक ऐसे ही रखे रहते हैं, कहते हैं उतारेंगे नहीं, रखे रहते हैं। अब देखो इधर क्या लिखा है, ये पीएच कितना है इसका चार है, इसका पीएच कितना है पांच है। आप खुद ही देखो चार में फसल कैसी है, है ना, पांच दशमलव पांच में फसल कैसी है, सात में फसल कैसी है और आठ दशमलव पांच में फसल कैसी है। इससे यह बात का पता चलता है कि अगर अच्छी फसल पैदा करनी है तो पीएच मान लगभग सात के आसपास होना चाहिए। खुद ही देखो तंदुरुस्त फसल है ये हमारी, है ना, है ना तंदुरुस्त। तो यही हो गया मिट्टी की जांच कैसे करें, भाई क्या हो गया, मजा आ गई सब बच्चों। अगला पॉइंट है कि भाई आप देखो ये हमारी क्या है, मछलियां हैं, छोटी छोटी मछलियां, है ना। यानी कि हम बोल सकते हैं कि आ, जल में जलीय जीवों, जलीय जीवों के लिए पीएच अनुकूल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? अनुकूल होना चाहिए कि भाई अगर मान लीजिए हमारे आसपास कोई, आसपास कोई तालाब है, कोई नदी है या कुछ भी है, और उसमें क्या होता है, गटर का पानी आ रहा है या किसी फैक्ट्री का पानी आ रहा है, और फैक्ट्री में पता चला क्या बन रहा है, चूना बन रहा है, चूना पत्थर बन रहा है, अब सारा पानी उसी में आ रहा है, क्या मछलियां उसमें जी पाएंगी? नहीं, क्योंकि पीएच मान बहुत ज़्यादा हो जाएगा अगर गटर में आ, आएगा हमारा चूने का पानी, है ना। या फिर मान लीजिए कि उसमें किसी फैक्ट्री से एसिड आ रहा है, तो क्या मछलियां जी पाएंगी? नहीं। तो हम यहां लिख सकते हैं कि भाई कि जलीय जीवों के लिए पीएच अनुकूल होना चाहिए, इसलिए जब बारिश होती है और बारिश में अम्लीय वर्षा होती है तो अम्लीय वर्षा के बाद हम क्या करते हैं कि जलीय जीवों को बचाने के लिए तालाब में क्या डाल देते हैं, थोड़ा सा क्षारीय पदार्थ डाल देते हैं ताकि जलीय जीवों को दिक्कत ना हो। ठीक है बच्चों, आ गई मेरी बात समझ में? चले भाई, अब अगला पॉइंट हमारे पास क्या है, ये देख के तो तुम्हें ना थोड़ा सा पेट में भी गिच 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 होने लगी होगी। और भाई पढ़ाई कर लो, नहीं पेपर देने के पहले जिस दिन पेपर होगा ना, पता चला कल साइंस का पेपर है, आज ही पेट में हो गई गुड़गुड़, है ना, आज ही पेट में गुड़गुड़ हो जाएगी फिर, और फिर ऐसी गुड़गुड़ होगी ना कि फिर वो इतनी जल्दी खत्म नहीं होगी, है ना। इसका मतलब पेट में क्या हो जाएगा भाई, एसिडिटी टाइप की हो जाती है कुछ। फिलहाल तो वो तो परीक्षा का प्रेशर होगा, ठीक है। आगे मेरी बात समझो तो भाई अगर आप ध्यान से देखो ना इसको, तो ये पेट में क्या हो गई, गुड़गुड़ हो गई। ये इसमें होता क्या है, पेट में क्या हो गई, एसिडिटी हो गई। यानी पेट हमारा कैसा है, अम्लीय। एक तो पहले ही हमारे आमाशय के अंदर एचसीएल था, अभी क्या हुआ कि हमने भाई कुछ ऐसा खा लिया कि वो पेट पचा नहीं पाया, और पेट में क्या हो गई, अम्लीयता ना बहुत ज्यादा क्या हो गई, बढ़ गई, यानी एसिडिटी बहुत ज्यादा बढ़ गई। अब उस एसिडिटी को खत्म करने के लिए हम मार्केट से क्या खरीद के लाते हैं, इनो लाते हैं कि नहीं लाते हैं? या मार्केट में जाते हैं और किसी मेडिकल स्टोर पे गए, बोला भैया आज हमारा पेट ना बड़ा गुड़गुड़ गुड़गुड़ कर रहा है, पच ही नहीं रहा, ऐसा लग रहा है बार बार लूज मोशन हो ही रहा है। तो वो क्या करता है, कहता है बस दो टिकिया खाओ बस काम खत्म। वो आपको टैबलेट दे देता है। कौन सी टैबलेट दे देता है वो आपको? वो आपको टैबलेट दे देता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। क्या टैबलेट देता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की टैबलेट दे देता है। Milk of magnesia, milk of magnesia, जिसका फॉर्मूला बच्चों होता है M G, M G O H का होल ट्वाइस। इसका पीएच नोट डाउन कर लेना, लगभग जो इसका पीएच हो जाता है वो I think दस के आसपास इसका पीएच होता है। हाँ, दस दशमलव पांच। कितना होता है? दस दशमलव पांच। तो भाई सोच सकते हो कि भाई पीएच हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, है ना बच्चों, पीएच हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, राइट। एक क्वेश्चन और हमारे पास आता है एग्जाम में कि शुद्ध जल का जो पीएच मान होता है वो कितना हो जाता है, वो सात होता है। ऐसा क्वेश्चन सबसे सस्ता क्वेश्चन कहा जाता है पेपर में, ठीक है बच्चों। आगे मेरी बात समझे तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया एमजीओएस का होल ट्वाइस, इसका पीएच होता है दस दशमलव के पांच के आसपास। तो इसमें लिखोगे क्या कि इसमें ये लिखोगे कि पीएच हमारे शरीर के लिए भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। पीएच हमें यह बताता है कि हमारे पेट में पेट की एसिडिटी का लेवल क्या है, है ना। फिर उस एसिडिटी को दूर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया नामक टैबलेट लेते हैं, है ना, या दवा लेते हैं, और फिर वो दवा क्या करती है, हमारे पेट की एसिडिटी को खत्म करती है, राइट। चले भाई आगे आगे चलते हैं बच्चों, ठीक है, ओके, आगे चलते हैं बच्चों। अब इसके बाद है ध्यान, ध्यान से बच्चों जरा इसको देखो, ये हमारे क्या है, दांत। अगर आप इनको देखोगे तो हमारे क्या है, दांत। ध्यान से देखना बच्चों, आप देखिए हमारा जो मुंह होता है, यानी हमारा जो मुंह होता है, है ना, सुबह सुबह जब हम लोग खाना खा के, सुबह सुबह खाना तो कहाँ खा के उठोगे यार, सुबह सुबह जब हम सो के उठते हैं तो हमारे का पीएच मान क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। अब आप सोचोगे सर कम होने का क्या मतलब है, मैं बताता हूँ ना। रात भर तुम सोते रहते हो, मुंह तुम्हारा रहता है बंद, है ना, और उसके बाद जब सांस लेते हो तो पेट में जो हमारे ग्लूकोज जो आपने खाना खाया उसमें ग्लूकोज है, और फिर वो एसिडिटी जो पेट में सारा खाना नहीं पच पाता है वो सारा सांस वांस लेने के बाद आता है और सब दांतों में सुबह सुबह जम जाता है। फिर आप क्या करते हो, मुंह का पीएच मान तो कम हो गया। अब मान लीजिए आपने टूथ ब्रश नहीं किया, तो कुछ दिन नहीं करोगे, चार दिन नहीं करोगे, पांच दिन नहीं करोगे, छह दिन नहीं करोगे, तो फिर क्या होगा, ये दांत सड़ने लगेंगे। तो हम टूथ ब्रश करते क्यों हैं भाई, क्यों हम लोग ब्रश करते हैं? पीएच मान सुबह सुबह बहुत कम हो जाता है, है ना। फिर होता क्या है कि अगर हम टूथ ब्रश नहीं करें, क्योंकि टूथ ब्रश में क्या होता है कि हमारा जो होता है उसमें क्षारीय पदार्थ होता है। आप देखोगे ना कि बहुत क्षारीय पदार्थ होता है वो, तो उसकी वजह से क्या करता है वो उदासीनीकरण क्रिया कर देता है कि भाई अम्ल हमारे मुंह में है और हम लोगों ने क्षार लिया और उसके बाद उससे क्या बन गया, लवण बना और गंदगी हमने थूक के बाहर कर दी। तो इसलिए हम वो यहां पे लिखेंगे कि हमारे मुंह का पीएच मान लगभग पांच दशमलव पांच, मैंने फिर बोला लगभग, हो सकता है आपको किसी किताब में पांच दशमलव छह मिल जाए, हो सकता है किसी किताब में आपको पांच दशमलव दो मिल जाए, अलग अलग मिल सकता है। मतलब ये अलग अलग जो होगा ना, अलग अलग तरीके से मिलेगा आपको। ऐसा नहीं है कि एक ही बस बता दिया सर ने और यही आपने याद कर लिया। यहां तक किसी को दिक्कत हो तो जल्दी बताना एक बार, ठीक। यहां तक सभी को क्लियर। ये हो गया मुंह का पीएच मान। और फिर जब हम लोग सुबह टूथब्रश कर लेते हैं तो ये पीएच मान जो होता है हमारा वो बढ़ जाता है और लगभग सात के आसपास पहुंच जाता है, जिससे हमें कोई दिक्कत नहीं होती। डन। चलिए भाई आगे चलते हैं हम लोग। अब आप जरा अपना हाथ देखो, इस हाथ में क्या है, लाल वाली चींटियां हैं। क्या है बच्चों, ये लाल वाली चींटियां हैं। ये हमारी क्या है, लाल चींटी। जब लाल चींटी जो होती है वो हमको क्या करती है, काट लेती है। तो आप यहां लिखोगे कि लाल चींटी के डंक में क्या पाया जाता है, एक अम्ल पाया जाता है। लाल चींटी के डंक में एक अम्ल पाया जाता है। उस अम्ल का नाम पेपर में पूछा जा सकता है, तो उस अम्ल का नाम लिख लेना। वो अम्ल होता है हमारा फार्मिक अम्ल। और अभी तो आप आईयूपीएसी पढ़ चुके हो, और जब मैंने आपको पहली बार पढ़ाया था तो मैंने कहा था कि इसका फॉर्मूला जो है ना वो आप याद कर लो, लेकिन जब आईयूपीएसी पढ़ोगे तो क्लियर हो जाएगा। तो भाई आपने पढ़ ही लिया होगा। H C O O H formic अम्ल लाल चींटी के डंक में पाया जाता है। तो जब ये लाल चींटी हमको काट लेती है तो हमें क्या होने लगती है, जलन उत्पन्न हो जाती है। इसका मतलब लाल चींटी के डंक में अम्ल पाया जाता है। कौन सा अम्ल, फार्मिक अम्ल। फिर क्या होता है, ये हमको काटती है तो हमें क्या उत्पन्न हो जाती है, जलन उत्पन्न हो जाती है। उस जलन को दूर करने के लिए, उस जलन को दूर करने के लिए हम लोग क्या कर देते हैं, किसी क्षारीय पदार्थ का इस्तेमाल कर लेते हैं। क्या कर देते हैं, किसी क्षारीय पदार्थ का इस्तेमाल कर लेते हैं। यहां तक समझ में आ गया है कि नहीं, है ना। और मधुमक्खी के डंक में भी यही पाया जाता है।
लाल चींटी और मधुमक्खी दोनों के डंक में यही पाया जाता है। तो मुझे नहीं लगता कि यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम होगा। चलिए भाई आगे चलते हैं हम लोग। अब हमने पीएच के numerical तो कर लिए हैं अभी अभी सारे के सारे। अब आते हैं मेन टॉपिक पे, और मेन टॉपिक हमारा कौन सा है? सूचक। सूचक को अंग्रेजी में कहा जाता है इंडिकेटर। अब ना पेपर में एक चीज याद रखना कि भाई इंडिकेटर जो होता है, अगर हमारी गाड़ी में इंडिकेटर होगा तो वो क्या करेगा? गाड़ी में जो इंडिकेटर होता है वो उसका काम क्या होता है? सच्ची सच्ची बताना कि गाड़ी में जो इंडिकेटर होता है वो मुझे क्या बताता है। गाड़ी का इंडिकेटर ये बताता है कि आपको मुड़ना किधर को है, है ना भाई। गाड़ी में अगर कोई इंडिकेटर लगा होता है तो वो यही तो बताता है कि आपको मुड़ना किधर है, सिंपल सी चीज है। तो वैसे ही ये भी इंडिकेटर हमें क्या बताता है कि अब अभिक्रिया हो गई, अभी बाकी है, अब ये अम्लीय है, ये क्षारीय है, ये सारी बताता है चीजें। मान लीजिए कि हमने बोला कि एक इंडिकेटर ले आओ, ठीक है, हमने उस इंडिकेटर को क्या किया, किसी एक विलयन में डाला, है ना। मान लीजिए जैसे कि मान लीजिए हमने दो ग्लास लिया, ठीक है, दो ग्लास लिए, एक ग्लास में हमने क्या ले लिया, अम्ल, और एक ग्लास में हमने क्या ले लिया, क्षार। हमने दो ग्लास ले लिए। अब मैंने एक बच्चे को बुलाया, मैंने कहा देखो भाई आपके पास एक ये इंडिकेटर है, इंडिकेटर का मतलब सूचक है। उसने कहा ठीक है सर है। मैंने बोला कि आप ऐसा कीजिए, देखिए कि इसका कलर ना नीला है। मैंने बोला इसका कलर नीला है। उसने भी कहा ठीक है इसका कलर नीला है। मैंने कहा इसका नाम, उसने बच्चे ने पूछा इसका सर नाम तो बता दो। मैंने बोला कि भाई ये लिटमस पेपर है। क्या है? लिटमस पेपर है। अगर इसको ना, सॉरी एक मिनट, हाँ, अगर मैं इसको लिटमस पेपर को जो कि नीले कलर का है उठा के इसमें डाल दूं ऐसे अम्ल में, और इसको उठा के लाऊं इसमें डाल दूं ऐसे लाऊं, तो भाई होगा क्या कि जो ये वाला लिटमस पेपर होगा ना हमारा, जो बच्चों ये वाला हमारा लिटमस पेपर होगा ना, ये वाला, ये अपने कलर को ही बदल लेगा। ये कैसा कलर हो जाएगा? ये लाल कलर हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे ही, और इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये नीला का नीला रहेगा। इसका मतलब ये पता चला कि हाँ सूचक वे पदार्थ होते हैं जो किसी जलीय विलयन में जाते हैं ना तो वो हमें सूचना देते हैं कि भाई ये अभिक्रिया हो गई। कितने आसान शब्दों में सर ने बता दिया कि सूचक वे पदार्थ होते हैं जो अपने रंग को बदलकर यानी रंग परिवर्तन के द्वारा पदार्थ के अम्लीय या क्षारीय या लवणीय होने की क्या करते हैं, सूचना देते हैं। लवणीय होने की क्या करते हैं, सूचना देते हैं। बात समझ में आ गई है कि भाई कौन सा विलयन अम्लीय है, कौन सा विलयन क्षारीय है, कौन सा विलयन लवणीय है, ये सारी सूचना कौन देते हैं, सूचक देते हैं।
इंडिकेटर देते हैं। अब मन में आया होगा कि सर जी ये सूचना देने वाले इंडिकेटर कितने प्रकार के होते हैं? जैसे कार में होता नहीं एक ऐसे वाला इंडिकेटर, किसी का गोल वाला इंडिकेटर, वैसे ही इनके भी इंडिकेटर के नाम होते हैं। एक हो गया लिटमस पेपर, दूसरा हो गया फिनाप्थलीन, जितना लंबा नाम उतना फीका काम इनका, अभी हम आगे बात करेंगे। उसके बाद फिर मेथिल ऑरेंज, फिर हमारे पास हल्दी पत्र, हल्दी मतलब जैसे हल्दी का हल्दी हो गया ना, और उसका पेपर बना लिया है, पेपर लिया उसमें हल्दी लगा दी, हल्दी पेपर बोल दिया उसको, क्या डरना है। तो आगे चले हम लोग। अब ये हमने बहुत अच्छे से आपको बता दी इतनी सारी चीजें। आगे चलते हैं, बात करते हैं कि लिटमस पेपर है क्या और इसका काम क्या है। देखो भाई, लिटमस पेपर आपको यहां दिखाई दे रहा है, कितने कलर का है? दो कलर का। एक तो बच्चों आपके पास कैसा लिटमस पेपर है? लाल। दूसरा बच्चों कैसा लिटमस पेपर है हमारे पास? एक लाल है और दूसरा बच्चों कैसा है? नीला है। ए दूसरा कैसा है? नीला है। दो प्रकार के हमारे पास लिटमस पेपर होते हैं। बनते कैसे हैं लिटमस पेपर की अगर मैं बात करूं कि ये लिटमस पेपर बनते कैसे हैं, तो कैसे बनते हैं लिटमस पेपर बनते कैसे हैं? लिटमस लाइकन के द्वारा प्राप्त होता है। लाइकन, लाइकन क्या होता है भाई? इस तरीके के आपको जो है ना दिख जाएगी नदी के किनारे या किसी समुद्र के किनारे इस तरीके की। ये एक प्रकार की हम बोल सकते हैं कि हाँ, आ, एक प्रकार का मैं बोल सकता हूं कि हाँ ये एक टाइप का कुछ भी, इसका अलग से मैं क्या नाम दूं, लाइकन पौधा, ठीक है, पौधा। ये लाइकन पौधे से क्या होता है, निकाला जाता है। और लिटमस ना थैलोफाइटा समूह के लाइकन पौधे से निकाला जाता है। आपको ये थैलोफाइट ना याद करने की कोई जरूरत नहीं है, आप अगर नाइन्थ क्लास में बायोलॉजी पढ़े होंगे तो वहां से आपको पता होगा। ठीक है बच्चों, आ गई मेरी बात समझ में? ठीक है, ओके। चलिए अब इस तरीके से हमने लिटमस के बारे में बात कर ली। अब मैं आपको बता दूं कि जो लिटमस होता है ना, जैसे ये अम्लीय विलयन में क्या करता है, इसका अम्लीय माध्यम में, ये नोट कर लेना कि अम्लीय माध्यम में जो लिटमस होता है हमारा, वो क्या देता है हमको, लाल रंग देता है। और जो क्षारीय माध्यम में होगा ना, ये अगर, ये अगर क्षारीय माध्यम में होगा ना, तो ये बच्चों हमको कैसा रंग देगा, ये हमको नीला रंग देगा, है ना। क्षारीय माध्यम में कैसे कलर का होता है, ये नीले कलर का होता है। और अम्लीय माध्यम में कैसा होता है, नीले माध्यम, नीले कलर का। तो एक गाना नहीं है, बेबी को बेस पसंद है, सलमान खान वाला गाना नहीं है कि बेबी को बेस पसंद है, बस वैसे ही हमने गाना बना दिया कि भैया एसिड को, एसिड को रेड पसंद है और बेस को ब्लू पसंद है। जब बेबी को बेस पसंद हो सकता है तो बेस को ब्लू पसंद नहीं हो सकता, हो सकता है ना। तो इतनी, इतनी बात बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी कि अम्लीय में लाल, क्षारीय में नीला।
आगे चलते हैं बच्चों। अब ये जरा ध्यान से देखो, यह है हमारे पास मेथिल ऑरेंज। बच्चों मेथिल ऑरेंज जो होता है ना, क्षारीय माध्यम में कैसा कलर होता है? पीले कलर का होता है। और अम्लीय माध्यम में कैसा कलर का होता है? वो लाल कलर का होता है। क्षारीय माध्यम में कैसा होता है? पीले कलर का होता है। और ध्यान से सुनते जाना, सॉरी, क्षारीय माध्यम में हमारे पास पीले कलर का होता है और इस माध्यम में क्या होता है? लाल कलर का होता है। अम्लीय में लाल और क्षारीय में पीला। पीले की जगह पे आप नारंगी भी लिख सकते हैं, गलत नहीं होगा। दोनों लिख लो, पीला और नारंगी, पीला और नारंगी, ठीक है। चलो इसके नाम से हम याद करने की कोशिश करते हैं। मेथिल ऑरेंज, चलो नाम से याद करते हैं। इसमें पीछे क्या है? ला, एल, ला लगा है, इसका मतलब है ये अम्ल में कैसा होगा? लाल कलर का। ये अम्ल में, इसके नाम से पता चला अम्ल क्षार। और ऑरेंज, ऑरेंज का मतलब नारंगी, क्षारी में कैसा होगा? नारंगी। भूलोगे तो नहीं ना, बहुविकल्पी क्वेश्चन आएगा बच्चों, ठीक। अब उसके बाद अगला है हमारे पास कि फिनोप्थलीन। बच्चों जितना लंबा इसका नाम है उतना ही इसका बुरा इसका काम है। मैं बताता हूं क्या होता है बच्चों। फिनोप्थलीन एक रंगहीन घोल है। आप देखो ना, ये रंगहीन है। जैसे इसमें क्षार मिला देंगे इसका रंग कैसा हो जाएगा? गुलाबी हो जाएगा। और अम्ल मिलाने पर फिनोप्थलीन जो है ना वो रंगहीन ही रहता है। हम ऐसे इसको समझ सकते हैं कि इसका जितना लंबा नाम है ना उतनी ही इसकी सादगी है। लेकिन जो भी सादगी वाला इंसान होता है ना, और उसके बगल में अगर कोई लड़की आके बैठ गई तो क्या होता है? चेहरा लाल हो गया, तुम मेरे बगल में क्यों आके बैठ गए? ठीक वैसा ही इसका काम है। लड़कियों को गुलाबी कलर पसंद होता है, इसका चेहरा बिल्कुल गुलाबी हो जाता है जैसे कोई क्षार इसमें आता है। होता पहले बड़ा सादा है, सफेद एकदम रंगहीन है ना। ये अम्लीय माध्यम में क्या है? रंगहीन ही होता है, राइट। ये अम्लीय माध्यम में क्या है? रंगहीन है, कोई मतलब नहीं इसकी दुनिया दीन दुनिया से कोई मतलब नहीं, बड़ा सीधा सादा एकदम। लेकिन जैसे कोई आके इसमें क्षार मिल जाता है ना, इसका कलर जो है ना वो कैसा हो जाता है? गुलाबी हो जाता है। जैसे लड़कियों को गुलाबी कलर पसंद होता है, वैसे इसको भी गुलाबी पसंद हो जाता है। आने तो दो इसको बगल में कोई को, ठीक। आगे चले, आगे हो गया हमारे पास दूसरा है कि हल्दी। अब हल्दी को देखो भाई, ये तो बड़ा सिंपल है, तुम्हारे घर में हल्दी तो होगी होगी, है ना। तो बच्चों हल्दी की बात करें तो ये अम्लीय माध्यम में कैसी होती है? पीली होती है। मतलब आपके घर में जो हल्दी है वो अम्लीय माध्यम में पीली है। और भाई हल्दी में जरा सा चूना मिला दोगे, हल्दी का कलर कैसा हो जाएगा? हल्दी का कलर कैसा हो जाएगा? हल्दी का कलर कैसा हो जाएगा? इस तरीके से लाल भूरा हो जाएगा। वही चीज लिखा कि हल्दी भी एक प्राकृतिक सूचक है, प्राकृतिक सूचक है, इसको लैब में नहीं बनाया गया। हल्दी का रंग कैसा होता है? पीला होता है। हल्दी के रंग पर अगर अम्ल का कोई भी असर नहीं होता, मतलब पहले से पीला है, अम्ल पे कोई असर नहीं पड़ेगा। अर्थात अम्ल अर्थात अम्ल हल्दी के रंग को नहीं बदलता है, परंतु क्षार हल्दी के पीले रंग को क्या कर देता है, भूरे रंग में बदल देता है। बड़े आसान शब्दों में बच्चों इसको लिखा गया है, ठीक है बच्चों, आगे मेरी बात समझ में। चलिए मेरे प्यारे बच्चे तो कितना समझदार हैं। अगला है हमारे पास कि हाइड्रेंजिया का पौधा। भाई ये पौधा ना, जैसे आपने देखा होगा कि अभी जनवरी का महीना चल रहा है, कुछ दिन बाद अभी फरवरी का महीना आएगा, फिर वो एक वीक आएगा, उसमें सप्ताह नहीं आता वो। अब किसी ने कहा हमको गुलाबी फूल चाहिए, अब गुलाबी फूल नहीं है हाइड्रेंजिया में तो कैसे पैदा किया जाएगा, कैसे हम गुलाबी फूल बनाएंगे भाई कि हमको वैलेंटाइन डे में भैया गुलाबी फूल चाहिए। कोई कह रहा नहीं हमको नीला कलर पसंद है, ब्लू कलर ही चाहिए हमको, मतलब ये वाला फूल देना। अब भाई कैसे बनाएगा माली फूल को, तो भाई वो क्या करता है, किसी अलग अलग माध्यम में वो उत्पन्न करता है फूलों को, है ना। तो ये क्या हो गया कि हाइड्रेंजिया का जो पौधा होगा ना, अम्लीय माध्यम में क्या करेगा, नीले रंग का देगा, और क्षारीय माध्यम में क्या देगा, वो गुलाबी देगा। और हमने अभी बोला भी था कि क्षारीय माध्यम में फिनाल्फ्थेलिन भी गुलाबी हो गई थी, और वैसे ही क्षारीय माध्यम का मतलब लड़की, समझो मेरी बात को। और यह भी क्या है, गुलाबी हो गया फिर से, और यह है पहले क्या, ब्लू कलर का, बाद में क्या हो गया भाई, गुलाबी कलर का हो गया। आगे मेरे बात समझ में, बड़ा आसान था, कुछ नहीं है क्वेश्चन वोश्चन में कि भाई हाइड्रेंजिया का एक पौधा है, अम्लीय माध्यम में नीला होता है, लेकिन जैसे ही कोई गुलाबी कलर, कलर हो जाएगा, जिसका मतलब वो क्षारीय माध्यम में उगाया गया है, हाइड्रेंजिया का पौधा। ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। चलिए भाई, इस तरीके से हमने लगभग आधे से ज्यादा चैप्टर जो है ना वो खत्म कर डाला है। अब हम बात करते हैं कि भाई लवण क्या होते हैं। हमने इतना ले लिया है, स्क्रीनशॉट वगैरह लेना है तो जल्दी से मेरे प्यारे बच्चे ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, जल्दी से ले लो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट वगैरह जल्दी से, ठीक। चलिए देखिए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग अगले पेज पे जाते हैं और अब हम लोग पढ़ेंगे एक मेन टॉपिक है जिसको मैं बताना चाहूंगा आप लोगों को, और वो टॉपिक है हमारा जल का आयनिक गुणनफल। ठीक है, क्या है टॉपिक हमारा, जल का <laughs> जल का आयनिक लवण, आयनिक गुणनफल। ठीक है, जल का आयनिक गुणनफल। ठीक है, जल का आयनिक गुणनफल। अब ये क्या होता है बच्चों, ध्यान से सुनना बच्चों, जल का आयनिक गुणनफल ध्यान से देखना बच्चों, जल का आयनिक गुणनफल क्या होता है। मुझे सबसे पहले बताना कि जल क्या होता है। अगर जल की बात करें ना तो आप फॉर्मूला होता है H2O। आप इसको देखो ना, ये हाइड्रोजन आयन भी है और हाइड्रोक्साइड आयन भी है। तो आप यहां पे परिभाषा अगर आपको लिखनी हो तो आप ऐसे लिखोगे कि जल में उपस्थित, जल में उपस्थित हाइड्रोजन आयन सांद्रण व हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण, जल में उपस्थित हाइड्रोजन आयन सांद्रण व हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण के गुणनफल को, के गुणनफल को क्या कहते हैं? जल का आयनिक गुणनफल कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों इसको? जल का आयनिक गुणनफल कहते हैं। आगे मेरी बात समझो, क्या करते हैं इसको लिखते किससे? अगर लिखने की बात हो जाए, इसे के से लिखा जाता है। किससे लिखते हैं बच्चों हम लोग इसको? के से। क्या होता है? ऐसे होता है, के बराबर, के बराबर स्मॉल के, ठीक, ऐसे बना दोगे, ठीक, स्मॉल के बराबर कैसे लिखेंगे हम लोग? लिखेंगे कि हाइड्रोजन आयन सांद्रण गुणे में हाइड्रोक्साइड आयन सांद्रण, ठीक, ये कितना होता है? दस की घात माइनस सात, और ये कितना होता है? दस की घात माइनस सात। इसका मतलब है कि ये हमारे पास आ जाएगा दस की घात माइनस का चौदह और मोल प्रति लीटर, है ना। कितना आसान है बोलो। ये हो गया जल का आयनिक गुणनफल। यहां तक किसी बच्चे को कोई भी समस्या हो तो जल्दी से एक बार बता देना मुझे। यहां तक क्लियर? जल्दी से प्लीज। डन। चलिए भाई, अब उसके बाद आगे चलते हैं हम लोग। अब हम बात करते हैं कि भाई कास्टिक सोडा कैसे बनता है। हम लोग बात करेंगे कास्टिक सोडा बनता कैसे। तो सबसे पहले आपको एग्जाम में दो तीन चीजें ना याद रखनी होंगी। पहली चीज इसका रासायनिक नाम, अगर कास्टिक सोडा आया तो आप ऐसे लिखोगे। फिर आप लिखोगे कि इसका रासायनिक सूत्र, है ना। अगर मैं आप रासायनिक नाम की बात करें तो सोडियम, सोडियम हाइड्रोक्साइड। अगर इसका सूत्र पूछ लिया जाए सो एन ए ओ एच, ठीक, एन ए ओ एच। यहां तक समझ में आ गई बात? एन ए ओ एच, देखो ये क्या हो गया बच्चों, एन ए ओ एच। अब इसको कैसे बनाते हैं, बनाने की विधि, ठीक है। इसको कैसे बनाया जाता है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, जरा ध्यान से हमारी बात को सुनना। चले हम लोग आगे। देखिए क्या करते हैं, एक इस तरीके का कंटेनर लेते हैं जैसे मैं अभी ले रहा हूं, ठीक है। कैसे कंटेनर लेते हैं, ऐसे इस तरीके से एक कंटेनर लेते हैं, इधर इसमें छेद कर लेते हैं, इधर भी एक बर्तन ले लिया इस तरीके का, ठीक, ऐसे इस तरीके का ऐसे बर्तन ले लिया, और जिसमें क्या कर देते हैं, जैसे मैं अभी छेद कर रहा हूं ना, दो छेद ऐसे कर दिए, फिर एक छेद ना इसके नीचे इधर से कर दिया ऐसे, ठीक, इसको आगे लेके गए, इधर कर दिया ऐसे। अब क्या करते हैं, इस बर्तन में, इस बर्तन में क्या करते हैं, इधर एक छेद है, इधर एक छेद है, ठीक, ऐसे बना लिया। उसके बाद बीच में ये क्या कर देते हैं, एक झिल्ली लगा देते हैं। इस झिल्ली को बोल देते हैं हम लोग अर्धपारगम्य झिल्ली। इसको क्या बोल देते हैं, अर्ध पारगम्य झिल्ली। बच्चों इस झिल्ली से क्या होता है, इस झिल्ली से क्या होता है कि छन छन के अणु जाएंगे उस तरफ, ठीक। अब ये कैसे बनती है ये सब हमने बहुत डीप में बताया है। देखो अंडे की जर्दी काम करती है अर्धपारगम्य झिल्ली का, ठीक है। इस तरीके से हमने बीच में एक झिल्ली लगा दी, इसको भी ऐसे समझो कि हाँ झिल्ली है, ठीक। अब इधर से क्या करते हैं मेरे लाल, इधर से इसमें कुछ डालते हैं, क्या डालते हैं, इधर से डालते हैं हम लोग NaCl, और उसके बाद फिर हम लोग डाल देते हैं, अ, NaCl का घोल, NaCl का घोल यानी नमक का घोल डाल देते हैं इधर से, ठीक। अब नमक का घोल इसमें जाएगा, नमक का घोल इसमें जाएगा। उसके बाद फिर क्या करते हैं, नमक का घोल जाएगा, इसमें हम लोग इस तरीके से रॉड लटका देते हैं। क्या कर देते हैं, इसमें हम लोग इस तरीके से दो रॉड लटका देते हैं। पहली रॉड जो होती है वो हमारी प्लस चार्ज वाली होती है और इधर वाली चार्ज वाली होती है माइनस चार्ज वाली होती है। यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत जल्दी बताना एक बार कि उधर वाली माइनस चार्ज वाली, इधर वाली हमारे पास क्या है, प्लस चार्ज वाली। अब उसके बाद नमक का घोल जैसे ही अंदर जाएगा, ये हमारे पास इस तरीके का एक, ये हमने इसमें बैटरी लगा दी, ठीक, ये इसकी कुंजी लगा दी और इस तरीके से इसको कंप्लीट कर दिया सर्किट को, ठीक, विद्युत डाल दिया इसमें। अब जैसे ही नमक का घोल इसके अंदर जाएगा, यानी NaCl इसके अंदर जाएगा, तो नमक का घोल का मतलब पानी भी होगा। ये दोनों क्या कर जाएंगे, इसके साथ रिएक्शन करेंगे। तो NaCl जब हमारा H2O से रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, NaOH, और बनाएगा हाइड्रोजन गैस और बनाएगा क्लोरीन गैस।
ठीक, ये बना देगा। अब आप इसको देखोगे कि रिएक्शन अभी बैलेंस नहीं है, मैं इसको बैलेंस करूंगा, टेंशन मत लो आप लोग, जब तक शिवम सर हैं तब तक कुछ नहीं सोचना। ये हम लोग कर रहे हैं क्या, फास्ट टाइप का रिवीजन, इसलिए थोड़ा सा चीजें तेज चल रही हैं, लेकिन छोड़ेंगे कुछ नहीं बच्चों। ठीक, अब जरा इसको जरा ध्यान से देखो। अब क्या होगा कि ये इसके अंदर गया घोल, ये NaCl इसमें बदल गया। अभी रिएक्शन में बाद में बैलेंस कर लूंगा। अब क्या होगा कि दो छेद किए थे, जो इसका प्लस वाला सिरा होता है इसको हमने नाम दिया क्या, एनोड, है ना, और जो माइनस वाला सिरा होता है इसको नाम देते हैं हम लोग कैथोड। अब मुझे एक बात बताना, क्लोरीन गैस जो अगर मैं बात करूं Cl2, तो इसका मतलब Cl, Cl minus charge होगा। हाइड्रोजन की बात करूं तो ये प्लस चार्ज वाला होगा। जो प्लस वाला होता है वो हमेशा किधर की तरफ जाता है, माइनस की तरफ। इसका मतलब हाइड्रोजन गैस इससे निकलेगी, यहां से हाइड्रोजन गैस बाहर निकलेगी, और ये प्लस वाला है ना तो इधर से माइनस वाली गैस निकलेगी, यानी कि मैं बात करूं तो क्लोरीन गैस निकलेगी। और यहां पे विद्युत देना जरूरी है, अगर विद्युत नहीं होगा तो यह अभिक्रिया नहीं होगी। नमक का घोल रख दो और कुछ दिन बाद वो जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाए, तब तो हम फैक्ट्री खोल लेना। बोलो बात समझ में आ गई कि भाई हम सोडियम, हम कास्टिक सोडा बना बना के बेचेंगे मार्केट में, घर में ही बन गई हमारी लैब, विद्युत देने की कोई जरूरत नहीं है। बात समझ में आ रही कि नहीं? इतना समझ में आया बच्चों? एक बार बता देना, ठीक है। सर मेरे पेपर में क्वेश्चन आया था कि मादक पदार्थ कौन कौन से होते हैं। बेटा मादक पदार्थ का मतलब नशीले पदार्थ की बात की गई थी, एथिल अल्कोहल, है ना। तो ये हमने यहां पे क्या कर दिया। अब इसको बनाने की विधि क्या लिखोगे, कैसे लिखोगे, वैसे मैंने सब ये अपने रिकॉर्डेड लेक्चर में पहले से करा रखा है, आप देखोगे प्लेलिस्ट में जाके तो आपको एक एक लाइन डिफिनेशन भी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा, बहुत प्यार के साथ पढ़ाया है बच्चों। नमक का घोल जब इसमें डाला जाता है, आपको ऐसे लिखना है कि जब नमक का घोल बर्तन के अंदर डाला जाता है तो इससे NaOH, हाइड्रोजन गैस और क्लोरीन गैस बनती है। क्लोरीन गैस एनोड पर प्राप्त होती है जबकि हाइड्रोजन गैस कैथोड पर प्राप्त होती है। बचा हुआ जो हमारे पास NaOH है ना, वो यहां से निकल जाता है, इधर से हमको NaOH ना मिल जाता है। ठीक, हमको क्या मिल जाता है इधर से NaOH ना हमको उधर से मिल जाता है, इधर से हम NaCl डालते हैं, रिएक्शन को बैलेंस करते हैं। अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो उधर हमारे पास हाइड्रोजन है तीन और इधर तो दो है, दो से गुणा करते हैं टोटल हो गए चार, तो इसको भी हमको दो से करना पड़ेगा गुणा। अब हमारे पास हाइड्रोजन इधर जो हो गए ना वो हो गए दो, दो हो गए चार, इधर भी हो गए हमारे पास चार। देखो ना इधर भी दो हाइड्रोजन इधर भी दो हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन। अब उसके बाद मैं ऑक्सीजन की बात करूं तो दो ऑक्सीजन इधर भी हैं, दो ऑक्सीजन इधर भी हैं। क्लोरीन की बात करूं तो अभी एक ही क्लोरीन है, इसको हम यहां दो से क्या कर देते हैं, गुणा। पूरी रिएक्शन मेरे प्यारे बच्चों क्या हो गई है, पूरी रिएक्शन हो गई है हमारी बैलेंस। अगर आप ध्यान से देखोगे तो पूरी रिएक्शन हमारी क्या हो गई है, बैलेंस। इस प्रकार से हमें क्या हो जाता है, मिल जाता है क्या, सोडियम हाइड्रोक्साइड। इस पूरी प्रक्रिया को एक अलग से नाम दे दिया जाता है और उस प्रक्रिया को नाम दिया जाता है क्लोर क्षार प्रक्रिया। क्या नाम दिया जाता है, क्लोर क्षार प्रक्रिया इसका नाम दिया जाता है। इस तरीके से हमारा जो है ना ये कास्टिक सोडा बच्चों हमने क्या कर लिया है, पूरा कर लिया। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे चलते हैं हम लोग। ठीक, आगे चलते हैं मेरे प्यारे बच्चों। अब यह हमारे पास है विरंजक चूर्ण। ठीक है, ध्यान से देखिए कि विरंजक चूर्ण क्या है। ठीक, सबसे पहली चीज कि आपको ना इसका क्या लिखना है, रासायनिक नाम, और क्या लिख के आना है इसका, रासायनिक नाम के बाद रासायनिक सूत्र, रासायनिक नाम और उसके बाद रासायनिक सूत्र। अगर इसका रासायनिक नाम की बात करें तो इसका नाम होता है कैल्शियम, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। आप सोच रहे होंगे सर आज थोड़ा तेज पढ़ा रहे हैं, लेकिन बेटा अगर तेज नहीं पढ़ाऊंगा तो रिवीजन नहीं हो पाएगा, इस, ये एक चीज याद रखना। इसलिए मैं कोई फालतू बातें नहीं कर रहा है, पढ़ाई कर रहा आपको करवा रहा हूं। तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड फॉर्मूला होता है C A O C L two. यह है हमारे पास क्या, विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला। बोलो यहां तक समझ में आ गई बात। यह क्या हो गया हमारे पास, विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला। ठीक, यह हो गया हमारे पास विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला। आगे चलते हैं। अब सबसे बड़ी चीज है कि भाई ये मार्केट में बिकेगा तो बनेगा कैसे, मार्केट में बिकेगा तो बनेगा कैसे। बनाने की विधि की बात करूं तो आपको एक लाइन लिखना है कि बुझे हुए चूने पर जब हम लोग क्लोरीन गैस की क्रिया कराते हैं तो विरंजक चूर्ण बनता है। बुझे हुए चूने पर क्या कर देते हैं हम लोग, क्या मैं ये डायग्राम बनाना जरूरी है? बेटा डायग्राम बनाना जरूरी है, इसके बिना काम नहीं चलेगा, बनाना ही पड़ेगा डायग्राम। तो अब मैं बात करता हूं बनाने की विधि। बुझे हुए चूने पर, बुझे हुए चूने पर क्लोरीन गैस की क्रिया, तो ये है बच्चों क्या, बुझा हुआ चूना। ये क्या है, बुझा हुआ चूना। ठीक है, इसके ऊपर मुझे क्या करना है, क्लोरीन गैस डालना है। कौन सी गैस डालनी है इसके ऊपर, क्लोरीन गैस डालनी है। बुझे हुए चूने पर क्लोरीन गैस की क्रिया कराने पर विरंजक चूर्ण बनता है सी ए ओ और सी एल टू, और उसके बाद ये बन जाता है हमारे पास एच टू ओ। इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, विरंजक चूर्ण। इसको क्या बोल देते हैं, विरंजक चूर्ण। ये आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। और ये क्या है मेरे प्यारे बच्चों, जल। अगर आपको बहुत प्यार के साथ धीरे धीरे पढ़ना है तो रिकॉर्डेड लेक्चर जाके जरूर देखना। हमने एक एक आधे आधे घंटे में केवल एक एक टॉपिक पढ़ाया है, मतलब बिल्कुल खोल के सारी चीजें मैं, मैंने बताया है। ठीक है बच्चों, तो विरंजक चूर्ण यहां तक समझ में आया कि नहीं, जल्दी से बताना एक बार मुझे।
ठीक, इस तरीके से हमारा हो गया विरंजक चूर्ण और इसकी बनाने की विधि। अब उसके बाद हम बात करते हैं खाने वाले सोडे की। खाने वाले सोडे का अगर मैं रासायनिक नाम की बात करूं ना कि इसका रासायनिक नाम क्या होता है, तो भाई देखो, और एक होता है रासायनिक सूत्र। ठीक है, बनाने की विधि बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। रासायनिक नाम की बात करें तो sodium, sodium bicarbonate, sodium bicarbonate. और इसके बाद फार्मूले की बात करूं तो N A, N A H C O three, यह हो गया हमारे पास सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक, अब ना ये कैसे बनता है, अगर मुझे इसको बनाना पड़े तो हम इसको कैसे बनाएंगे? अगर हमको सोडियम बाइकार्बोनेट बनाना पड़ जाए तो हम आखिर कैसे बनाएंगे, हमको कैसे पता चलेगा कि सोडियम बाइकार्बोनेट बन गया? बहुत आसान है। क्या लिखेंगे? बनाने की विधि। बनाने की विधि कैसे बनेगा? जब हम लोग खाने वाले सोडे को बनाना चाहते हैं तो हम धोने वाले सोडे को लेंगे, यानी सोडियम कार्बोनेट लेंगे, और इसके जलीय विलयन में हम क्या डाल देंगे? कार्बन डाइऑक्साइड गैस डाल देंगे। सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित कर देंगे मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, क्या कर देंगे? सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में हम लोग प्रवाहित कर देंगे कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और इससे हमको मिल जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट। आप देखोगे कि Na उधर दो है, उधर एक है, इधर दो है, H उधर एक है, इधर दो है, O उधर तीन है, इधर, इधर कितना है भाई, एक है, उधर दो है, उधर तीन है, इधर छह ऑक्सीजन है, उधर एक कार्बन, इधर दो कार्बन है। कुल मिलाकर अगर हम इसको दो से गुणा कर दें तो पूरी रिएक्शन क्या हो जाएगी? बैलेंस हो जाएगी। पूरी रिएक्शन क्या हो जाएगी मेरे प्यारे बच्चों कि हाँ ये हमारी बैलेंस हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से हमने क्या किया कि यहां पर हमने लिया धोने वाला सोडा। क्या लिया मेरे प्यारे बच्चों? धोने वाला सोडा। अगर एग्जाम के पहले आपने ये वीडियो देख लिया तो मैं कहता हूं कि आप बहुत अच्छा करके आओगे। ये क्या हो गया? ये हो गया खाने वाला सोडा। ठीक है, ये क्या हो गया मेरे प्यारे बच्चों? ये हो गया धोने वाला सोडा और ये हो गया हमारे पास खाने वाला सोडा। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। अगर आपको परिभाषा लिखनी है तो आप लिख सकते हो कि जब खाने वाले सोडे, जब खाने वाले, आ, धोने वाले सोडे पर के जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करते हैं तो धोने खाने वाला सोडा बनता है। ठीक है, आगे चले हम लोग। चलिए जल्दी जल्दी बताना एक बार।
क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि धावन सोडा। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले अब इसका मुझे रासायनिक नाम चाहिए और मुझे इसका रासायनिक सूत्र चाहिए। दो चीजें मुझे चाहिए, ठीक है। रासायनिक नाम की बात करूंगा, पहले सूत्र की बात करता हूं। Na2CO3 और डॉट टेन एच टू ओ। आपको ये ना टेन एच टू हर जगह पे लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक। टेन एच टू हर जगह लिखने की जरूरत नहीं है, जब जरूरत होगी तो मैं बताऊंगा, वहां पे आपको लिखना है। इसका नाम क्या होगा, sodium carbonate, sodium carbonate decahydrate. Deca क्यों? क्योंकि 10। हाइड्रेट क्यों? एच टू ओ का नाम हाइड्रेट होता है। सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, ये इसका नाम हो जाएगा, ठीक। कैसे बनाते हैं इसको, अगर इसको मार्केट में बेचना है तो कैसे बनाएंगे, यानी बनाने की विधि, बनाने की विधि कैसे बनेगा ये देखो। जैसे भी हमने खाने वाले सोडे को बनाने के लिए धोने वाले सोडे के फॉर्मूले में क्या कर दिया था, धोने वाले सोडे में हमने कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित कर दी थी उसके जलीय विलयन में, बिल्कुल वैसा ही ये भी होगा। क्या करेंगे हम लोग, इस बार लेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसके जलीय विलयन में हम लोग क्या प्रवाहित कर देंगे। अब इसका जलीय विलयन होगा तो ये ऑलरेडी क्या है, इसमें पानी होगा क्योंकि हाइड्रोक्साइड आयन आपको दिख रहा है, OH आपको मतलब दिख रहा है। अब उसके बाद इस तरीके से हम रिएक्शन कराते हैं, देखते हैं क्या बनेगा। ये बनेगा Na2 और उसके बाद CO3। हमने क्या किया, सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कास्टिक सोडा के विलयन में प्रवाहित कर दिया है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अब इसमें हाइड्रोजन तो आया नहीं, उधर तो हाइड्रोजन है, इसका मतलब हमारे पास पानी निकलना तय है, ठीक। अब मेरे प्यारे बच्चों इसको हम करेंगे दो से गुणा, दो हो जाएंगे सोडियम कार्बोनेट की अगर मैं बात करूं तो देखो CO3, अब इधर हो गया CO, एक ऑक्सीजन इसके पास चला गया, दो हाइड्रोजन वो हो गए और एक ऑक्सीजन हो गया। पूरी रिएक्शन आप अगर एक बार देखोगे तो बैलेंस है। जल्दी बताना एक बार, clear? Very good very good very good, बहुत बढ़िया, मजा आ गई। चले आगे हम लोग, यहां तक सारे बच्चों को क्लियर। अब हमारा लास्ट पॉइंट बचता है जो कि है क्या, प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये एक आखिरी पॉइंट है, राइट, प्लास्टर ऑफ पेरिस। सबसे पहले इसमें मुझे क्या पता होना चाहिए, इसका मुझे पता होना चाहिए रासायनिक नाम, फिर क्या पता होना चाहिए इसका रासायनिक सूत्र। दो चीजें हमको पता होनी चाहिए, ठीक है। एक पता होना चाहिए रासायनिक नाम और दूसरा पता होना चाहिए हमको रासायनिक सूत्र। देखो पहले सूत्र की बात करते हैं। कैल्शियम सल्फेट and hemihydrate, half H two. अगर आपको ये चैप्टर डीप में पढ़ना है तो पुराने लेक्चर जरूर देखना। रासायनिक नाम की अगर मैं बात करूं मेरे प्यारे बच्चों, अगर नाम की बात करें तो इसका रासायनिक नाम हो जाएगा कैल्शियम सल्फेट, क्योंकि देखो सी ए मतलब कैल्शियम, सल्फेट का मतलब S O four, so calcium sulphate. और हाफ एच टू ओ की बात करें ना तो हेमीहाइड्रेट, हाफ का मतलब होता है आधे का मतलब होता है हेमी, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, ठीक, ये हो जाएगा हमारे पास इसका रासायनिक नाम और सूत्र। कैसे बनता है ये मार्केट में भाई बेचना है, कैसे बनेगा, बनाने की विधि। एक पदार्थ होता है जिसका नाम होता है जिप्सम, एक पदार्थ होता है जिसका नाम होता है जिप्सम। जिप्सम का सूत्र होता है कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट। दो बाल्टी पानी है इसके पास। इसको हम गर्म करते हैं, कितने ताप पर गर्म करते हैं इसको, अगर मैं गर्म करने की बात करूं कितने ताप पर गर्म करते हैं, 100 डिग्री सेल्सियस, या हम इसको लिख सकते हैं 373 केल्विन। बात एक ही हो गई है ना बच्चों, बात तो एक ही हो गई। अब इसको गर्म करेंगे तो कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट बनेगा और उसके बाद प्लस में तीन बटे दो एच टू ओ निकल जाएंगे। भाई देखो तीन बटे दो का मतलब होता है डेढ़, और ये आधा, डेढ़ और आधा मिला के कितने हो गए टोटल दो। इसका नाम क्या हो जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसका नाम क्या हो जाएगा जिप्सम। अलग से क्वेश्चन पेपर में आ सकता है जिप्सम का सूत्र क्या होता है। ये हो गया। यहां तक किसी को दिक्कत जल्दी बताना एक बार। जिप्सम का काम क्या होता है बेटा, जिप्सम जो होता है ना एक बहुत कठोर पदार्थ होता है। जिप्सम जो होता है ना एक बहुत कठोर पदार्थ होता है। मार्केट से आप प्लास्टर ऑफ पेरिस खरीद के लाते हैं और उसमें पानी मिला देते हैं, वो जिप्सम बन जाता है। और जो कि आपके घर में पीओपी की डिजाइन लगी होगी ना, वो पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस है, पानी मिलाएंगे जिप्सम बन जाएगा। बहुत कठोर होता है, ठीक। जब टेम्परेचर ज्यादा होगा ये गिर के नीचे आ जाएगा, फिर से बन जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस। अब मैं सभी को आप बोलना चाहता हूं कि अगर आप मैथ में वाकई में बहुत अच्छे नंबर लेना चाहते हैं या साइंस में बहुत अच्छे नंबर लेना चाहते हैं, इस पूरे चैप्टर के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सब हमने कराए हुए हैं। कौन सी सीरीज में कराए हुए हैं? जोश, जोश, आ, 3.0 Series. ये सीरीज जो है ना यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री है, आपको प्लेलिस्ट में जाके मेरे लेक्चर मिल जाएंगे, जाइए और मेरे लेक्चर आप वहां से देखिए।
प्लेलिस्ट में जाके आपको लेक्चर मिल जाएंगे, जाइए और देखिए। हमने आपको ये सारे सीरीज में क्वेश्चन करा रखे हैं। अगर आप मैथ से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आप बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो जोश 2.0 Series के क्वेश्चन करिए, जिसमें अभी बहुत सारे लेक्चर हो चुके हैं, आप उनको जाके कर लेंगे, आपको कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। और आज जो है ना मैथ वाली क्लास आप लोगों की नहीं चलेगी, ठीक है, मैथ की क्लास नहीं चलेगी। और मैं आप लोगों को 8 बजे एक वीडियो दूंगा जो कि होगा हिंदी का, छोटा सा वीडियो होगा, जिसमें आपको ये पता चलेगा कि आपका किस तरीके से आपको अप-, अपनी कॉपी पे लिखकर आना है, कॉपी में कैसे लिखा होना चाहिए, वो साफ सुथरा कैसे लिखना है, वो मैं आपको तरीका बताऊंगा, ठीक है। 5 से 10 मिनट का वीडियो होगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट होगा। 8 बजे रात को आएगा, करेक्ट, देखना मत भूलना, ठीक है बच्चों। चले फिर आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूं कि कल ना, कल हम लोग क्या करने वाले हैं, बायोलॉजी के क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। क्या करने वाले हैं, बायोलॉजी के क्वेश्चन करने वाले हैं। और कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन करा दीजिए, तो उसके ऊपर काम चल रहा है, स्लाइड तैयार हो रही है और आपको उसके भी क्वेश्चन मिलेंगे। कल हम लोग बायोलॉजी के क्वेश्चन करेंगे और बायोलॉजी में एकदम न्यू क्वेश्चन ढूंढ के लाया हूं, वो क्वेश्चन ढूंढ के लाया हूं जो 2020 में, 2019 में, 2022 में पूछे गए हैं। तो कल जो है ना आना मत भूलना शाम को 5 बजे। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much. हाँ सारे लाइव होंगे, ठीक है। आज मैंने स्पीड में पढ़ाया, लेकिन आप लोग मुझे सच बता के जाना कि स-, अब देखो बच्चे बोल रहे हैं तत्वों का वर्गीकरण कब कराओगे। बेटा तत्वों का वर्गीकरण पढ़ा भी चुके हैं, One Shot भी करा चुके हैं, क्वेश्चन आंसर भी करा चुके हैं, अभी भी नहीं पता तो फिर क्या करोगे? सब कुछ हो चुका तत्वों के वर्गीकरण में, ठीक है बच्चों। चलिए bye bye, take care, thank you so much.